बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome back to the new video and welcome back to the channel literaturecoverage। aoliteratureparhein। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग Robert Frost की एक poem पढ़ने जा रहे हैं, After Apple-Picking। Robert Frost एक अमेरिकी पोएट था जो कि 1874 में पैदा हुआ और 1963 में इसकी डेथ हुई थी। Robert Frost को पोइट्री के लिए पुलित्जर प्राइज़ भी दिया गया था। दोस्तों आज जो poem हम पढ़ने जा रहे हैं यह बहुत ही कमाल की poem है, बहुत ही डीप मीनिंग है इसमें। 42 लाइंस हैं इस poem में और कोई प्रॉपर पैटर्न नहीं है इस poem का और कोई प्रॉपर राइमिंग स्कीम भी नहीं है। 1914 में ये poem पब्लिश हुई थी। Robert Frost का एक कलेक्शन था जिसका नेम था नॉर्थ ऑफ Boston. ये फ्रॉस्ट का सेकंड पोइट्री कलेक्शन था जिसमें और भी बहुत सारी पोएम्स थीं। ज़्यादातर पोएम्स इसमें फार्मर्स के बारे में थीं, यानी किसानों के बारे में। और वैसे भी Robert Frost ने जितनी भी पोएम्स लिखी हैं उनमें ज़्यादातर देहाती ज़िंदगी का, रूरल लाइफ का और विलेज लाइफ का ही बताया गया है। 42 लाइंस का सुन के परेशान नहीं होना, अभी हम लोग 42 लाइंस ऐसे ही पढ़ लेंगे और हमें समझ भी आ जाएगी। बस टेंशन नहीं लेने का, बस आप लोगों ने थोड़ा सा फोकस करना है और गौर से सुनना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन और इस poem में क्या क्या है वो मीनिंग समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पोएट कहता है my long two pointed ladder sticking through a tree toward heaven still. यहाँ पे हेवन का मतलब है आसमान और लैडर का मतलब है सीढ़ी। सीढ़ी के दो सिरे ही होते हैं। स्टिकिंग थ्रू अ ट्री मतलब एक ट्री के साथ अटैच की हुई है ये सीढ़ी। पोएट बोलता है मेरी दो सिरों वाली सीढ़ी जो कि मैंने एक दरख्त के साथ लगाई हुई है, अटैच की हुई है, और उसका जो मुंह है वो आसमान की तरफ है। दो, जो दो सिरे हैं वो आसमान की तरफ निकले हुए हैं बाहर। And there is a barrel that I did not fill besides it. इस सीढ़ी के पास एक लकड़ी का बर्तन पड़ा हुआ है, एक लकड़ी का मटका पड़ा हुआ है। बिसाइड्स it मतलब इस सीढ़ी के पास, और बैरल का मतलब है कोई बर्तन वगैरह या लकड़ी का कोई मटका वगैरह। And there may be two or three apples I did not pick upon some bough. Bough का मतलब है शाख। पोएट कहता है कि मैंने दो या तीन सेब अभी नहीं तोड़े, दो या तीन सेब बच गए हैं किसी शाख पर। सेबों को तोड़ तोड़ के उस बर्तन में डाल रहा है जो पोएट है। यहाँ पे पोएट भी कह सकते हैं या फिर एप्पल पिकर भी कह सकते हैं, दोनों ही ठीक हैं। But I am done with apple picking now. दो या तीन सेब तो बच गए हैं कुछ शाखों पर, लेकिन एप्पल पिकर कहता है, पोएट कहता है मैंने अब सेब तोड़ने का काम मुकम्मल कर लिया है। Essence of winter sleep is on the night. Essence का मतलब है फ्रेगरेंस या खुशबू। सर्दियों की नींद की खुशबू रात में आ रही है, इस एप्पल पिकर को फील हो रही है। The scent of apples I am drowsing off. Scent का मतलब भी स्मेल है, खुशबू है, और ड्राउजिंग ऑफ का मतलब है नींद आना। सेब पके हुए हैं तो सेबों की भी खुशबू आ रही है इस सेब तोड़ने वाले को, और इस वजह से सर्दियों की नींद की रात में खुशबू और इन सेबों की खुशबू ने कुछ ऐसा असर किया है एप्पल पिकर पर कि उसको नींद आने लग गई है। I can not rub the strangeness from my sight. अपनी आँखों के सामने से मैं इस अजीब से मंजर को हटा नहीं सकता। I got from looking through a pane of glass. Pane of glass का मतलब है खिड़की का शीशा। पोइट को याद आता है या फिर इस एप्पल पिकर को याद आता है कि वो एक खिड़की के शीशे में से देख रहा था। I skimmed this morning from the drinking trough. Skimmed का मतलब है अलग करना और ट्रफ का मतलब है कोई प्याला। सर्दी का मौसम था और जो पोइट था वो एक प्याला लेके उसमें पानी पी रहा था। तो सर्दी इतनी ज़्यादा थी कि पानी के ऊपर बर्फ़ की एक तह जम गई। अब पोइट ने क्या किया, उस तह को, बर्फ़ की तह को निकाला बाहर, बर्फ़ की जो लेयर थी, और उसमें से देखा। सुबह का टाइम था ये, और ये जो आइस की लेयर पोइट के हाथ में है ये बिल्कुल ऐसे है जैसे कोई खिड़की का शीशा हो। पोइट को याद आ रहा है कि उसने इस बर्फ़ की लेयर को बाहर निकाला और उसमें से देखा। And held against the world of hoary grass. Hoary grass का मतलब है कोई ऐसी ग्रास जिसके ऊपर बर्फ़ पड़ी हो, स्नो पड़ी हो। सुबह सुबह के टाइम में पोइट के हाथ में एक प्याला है और उसमें बर्फ़ जमी है। एक बर्फ़ वो है और दूसरी जो स्नो है जो ग्रास के ऊपर पड़ी है। तो पोइट ने क्या किया, बर्फ़ जो थी ना प्याले के अंदर उसको बाहर निकाल के ग्रास को देखा, घास को देखा जिसके ऊपर स्नो पड़ी हुई थी। तो पोइट को बहुत धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा था। आप लोग भी एक बर्फ़ का टुकड़ा पकड़ के देखना दूसरी साइड तो आपको धुंधला धुंधला ही दिखाई देगा। तो जो एप्पल पिकर है वो सीढ़ी के ऊपर खड़ा है, तो उसको भी इसी तरह से नींद आ रही है, इस तरह से अजीब अजीब दिखाई दे रहा है, जैसे कि एक बर्फ़ के टुकड़े में से देखें तब धुंधला धुंधला नजर आता है। एप्पल पिकर को भी ऐसा धुंधला धुंधला ही दिखाई दे रहा है, सेबों की खुशबू की वजह से और नींद की वजह से सर्दियों के मौसम में। It melted and I let it fall and break. तो बर्फ़ पिघल जाती है, तो वो पिघल गई बर्फ़ और वो नीचे गिर गई और टूट गई। पोइट ने उसको नीचे गिरने और टूटने के लिए छोड़ दिया उस बर्फ़ को। But I was well upon my way to sleep before it fell. लेकिन इस बर्फ़ के टुकड़े के गिरने से पहले ही जो पोइट था वो नींद के रास्ते पर निकल चुका था। दोस्तों ये पोइट ख्याल सोच रहा है, ये आप लोगों ने जहन में रखना है कि वो सेब तोड़ रहा था और उसके जहन में अचानक से ये ख्याल आ गया कि उसको एक बार ये एक्सपीरियंस हुआ था, उसने बर्फ़ के टुकड़े में से देखा, उसको धुंधला धुंधला दिखाई दिया, तब भी उसको नींद आ रही थी, और अब जब वो सेब तोड़ रहा है तब भी उसको नींद आ रही है। And I could tell what from my dreaming was about to take. और नींद आ गई है तो पोइट को अब पता है कि उसको किस तरह के ख्वाब आने वाले हैं। तो किस तरह के ख्वाब आते हैं? Magnified apples appear and disappear. बड़े बड़े सेब उसके ख्वाब में कभी आते हैं और कभी जाते हैं। Stem end and blossom end. कभी उसको तने का सिरा दिखाई देता है और कभी उसको फूल का सिरा दिखाई देता है, या समझ लें उसको तने और फूल भी दिखाई दे रहे हैं। And every fleck of russet showing clear. Fleck का मतलब है कोई दाग धब्बा और रसेट का मतलब है गहरा सुर्ख रंग या फिर रेड कलर। तो सुर्ख रंग के सेबों के ऊपर अगर कोई दाग धब्बा भी है ना तो वो भी पोइट को बड़ी अच्छी तरह से नज़र आ रहा है। पोइट जो है वो सीढ़ी के ऊपर खड़ा है जो कि उसने सेबों वाले दरख्त के साथ लगाई है, वहाँ पे उसको नींद आ गई, वो सो गया और उसको ख्वाब में भी सेब ही नज़र आ रहे हैं। बड़े बड़े सेब नज़र आ रहे हैं पोइट को और उन सेबों के ऊपर अगर कोई दाग भी है ना तो वो भी क्लियरली नज़र आ रहा है पोइट को। My instep arch not only keeps the ache. अब सीढ़ी पर खड़ा है जो एप्पल पिकर है तो उसका जो पाँव का ऊपर वाला हिस्सा है ना वो उसने कुछ इस तरह से रखा है कि सीढ़ी जो है वो बैलेंस रह सके और वो गिरे ना, यानी कि ऊपर वाले हिस्से को मजबूती के साथ उसने अटैच किया है सीढ़ी के साथ। तो उसके पाँव का जो ऊपर वाला हिस्सा है ना वो दर्द कर रहा है। It keeps the pressure of ladder round, यानी कि सीढ़ी का प्रेशर भी उसके पाँव पर आ रहा है, इस वजह से उसके पाँव दर्द कर रहे हैं। I feel the ladder sway as the boughs bend. तो जैसे ही शाखें हिलती हैं, अब वज़न भी है ना, जो इंसान है उसका वज़न भी होता है, तो जब सीढ़ी के ऊपर चढ़ता है तो शाखें थोड़ी बहुत तो हिलेंगी ना दरख्त की, तो जैसे ही शाखें हिलती हैं दरख्त की तो ये सीढ़ी भी हिलती है, स्वे करती है। पाँव मजबूती के साथ इसलिए अटैच किए हैं सीढ़ी के साथ एप्पल पिकर ने ताकि वो गिर ना जाए और बैलेंस रहे। And I keep hearing from the cellar bin the rumbling sound of load on load of apples coming in. Rumbling sound कुछ ऐसी आवाज़ होती है जो कि एक किस्म की गाड़ी से आती है, रेड़ी कह लें कोई छोटी सी, जिसको कोई आदमी खींचे या फिर कोई जानवर खींचे। और सेलर का मतलब है कोई तह खाना या फिर कोई गोदाम, और बिन का मतलब है कोई टोकरा वगैरह या फिर कोई बर्तन वगैरह, कोई बॉक्स कह लें, कोई संदूक कह लें। तो ऐसा लग रहा है जैसे ना इस तह खाने में, इस संदूक में बहुत सारे सेब डाले जा रहे हैं, जिसकी वजह से खट खट की आवाज़ आ रही है। जो तह खाने का संदूक है उसमें सेब डालते हैं ना जब, तो आवाज़ आती है और सेब ढेरों के हिसाब से डाले जा रहे हैं, यानी कि अंडरग्राउंड स्टोर हाउसेस बने हुए हैं और बहुत सारे सेबों के ढेर आते हैं और वहाँ पे स्टोर कर लिए जाते हैं। तो जब सेबों को अनलोड किया जाता है, वहाँ पे स्टोर किया जाता है, तो आवाज़ तो आएगी ना। तो नींद की हालत में भी एप्पल पिकर को या फिर पोइट को ये आवाज़ें आ रही हैं। For I have had too much apple picking, I am over tired. मैंने बहुत ज़्यादा सेबों को चुन लिया है, सेबों के चुनने का काम कर लिया है। I am over tired, अब मैं बहुत थक गया हूँ, बहुत सारे सेब चुन लिए, बहुत काम हो गया, बहुत सारे सेब इकट्ठे हो गए हैं, अब थक गया है एप्पल पिकर जो है। आगे जाके समझाऊंगा आपको कि इन सेबों का क्या मतलब है। I am over tired of the great harvest I myself desired. जितनी कुछ सेबों की फसल की मैंने ख्वाहिश की थी उतनी मैंने हासिल कर ली है, उतने सेब मैंने हासिल कर लिए हैं, मेरी ख्वाहिश पूरी हो गई और अब मैं बहुत थक गया हूँ, हद से ज़्यादा थक गया हूँ। There were ten thousand thousand fruit to touch, cherish in hand. Cherish का मतलब है डिज़ायर या फिर एडमायर, तारीफ़ करना या फिर ख्वाहिश करना। अब हज़ारों के हिसाब से सेब इकट्ठे कर लिए हैं जो एप्पल पिकर है उसने, अब उनको वो टच कर सकता है, उनको अपने हाथों में पकड़ सकता है, उनकी तारीफ़ कर सकता है। लाखों की तादाद में है सेब। अब एप्पल पिकर ये बताएगा कि उसने सेब उतारे किस तरह से थे, उसने उनको बैरल में कैसे डाला था। बैरल का मतलब मैंने आपको बता दिया था ना, कोई बर्तन वगैरह, कोई बड़ा सा लकड़ी का मटका या संदूक वगैरह जिसमें वो एप्पल पिकर सेब तोड़ तोड़ के डाल रहा था। Lift down and not let fall for all. ध्यान से सेबों को उतारना कि वो ज़मीन पर ना गिरें, बल्कि वो डायरेक्ट बैरल में जाएं। जो संदूक रखा हुआ है उसमें ही सेब को फेंकना है। एप्पल पिकर ने तोड़ने के बाद ज़मीन पर नहीं गिराना, इतनी एहतियात से सेब तोड़ने हैं। That struck the earth no matter if not bruised or spiked with stubble. वो सेब जो ज़मीन पर गिर गया, चाहे उस पर खराशें आई हैं या नहीं आई हैं। ब्रूज्ड का मतलब है खराशों वाला और स्पाइक्ड का मतलब है कोई नुकीली चीज़ और स्टबल का मतलब है कांटे वगैरह, या फिर अगर देखें एक फसल काट ली जाए ना, जैसे गंदम, उसको काट लेते हैं हम लोग, तो बाकी जो छोटे छोटे बच जाते हैं उसके हिस्से और पाँव में लगते हैं, उनको स्टबल कहा जाता है। तो एप्पल पिकर जो सेब उतार रहा है उसको उसने ध्यान से डालना है टोकरी में। अगर वो नीचे गिर गए, चाहे उस सेब पर खराशें आई हैं या नहीं आई हैं, उस सेब का क्या करेगा फिर वो? Went surely to the cider apple heap as no worth. जो सेब ज़मीन पर गिर गए उनकी कोई वैल्यू नहीं है, अब उनको जूस बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। ज़मीन पर गिरे सेबों को ऐसे ढेर पर फेंका जाएगा, ऐसे सेबों के ढेर पर फेंका जाएगा जिन सेबों को जूस बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है या फिर शराब बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों थक तो नहीं गए, बस थोड़ा सा रह गया है। One can see what will trouble this sleep mine. कोई भी देख सकता है कि मेरी नींद को कौन सी चीज़ ख़राब करेगी या डिस्टर्ब करेगी। वो यही ख्याल है कि अगर बहुत सारे सेब ज़मीन पर गिर गए तो वो ज़ाया हो जाएंगे, चाहे वो ज़ख्मी हुए हों या ना हुए हों। ये चीज़ पोइट को या एप्पल पिकर को नींद में भी डिस्टर्ब कर रही है। Whatever sleep it is, ये किस किस्म की नींद है। Were he not gone the woodchuck could say whether it is like his long sleep. Woodchuck एक किस्म की गिलहरी होती है जो कि नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती है। इस जानवर की एक ख़ास बात यह है कि ये सर्दियों में सोया रहता है, यानी कि इसको सर्दियों में बड़ी नींद आती है तो ये सारी सर्दी सोया रहता है। पोइट कहता है कि ये वुड चक पता नहीं किधर चला गया है। अगर ये वुड चक यहाँ होता तो मैं उससे पूछ सकता था कि क्या उसकी नींद, एप्पल पिकर की नींद उसके जैसी ही है, वुड चक के जैसी है, जो कि बहुत लंबी नींद होती है, लॉन्ग स्लीप होती है। समझ रहे हो ना मेरी बात? यानी कि एप्पल पिकर जो है वो वुड चक से पूछना चाह रहा है, अगर वुड चक उसके पास होता तो वो उससे पूछता क्या एप्पल पिकर की नींद वुड चक की नींद के जैसी बहुत लंबी नींद है। As I describe it's coming on or just some human sleep, या फिर ये इंसानों वाली नींद है। इंसान तो 10-12 घंटे सो सकता है ना ज़्यादा से ज़्यादा, उसके बाद उठ जाएगा, लेकिन वुड चक जानवर तो सारी सर्दी सोया रहता है। तो एप्पल पिकर अब सीढ़ी के ऊपर सो रहा है तो उसको लग रहा है कि उसकी नींद या तो वुड चक के जैसी है या फिर हो सकता है ये कोई इंसान की नींद के जैसी नींद हो। लेकिन एप्पल पिकर बयान कर रहा है कि ये नींद उसको आ रही है, जैसी भी है नींद आ रही है। दोस्तों ये एक सिंबॉलिक poem है। जो एप्पल है ना वो है इंसान की ख्वाहिशें। इंसान कोशिश करता है कि वो वो वाली ख्वाहिश पूरी कर ले अपनी, उसकी वो वाली ख्वाहिश पूरी हो जाए। ख्वाहिशें कभी भी ख़त्म नहीं होती दोस्तों इंसान की। मरते वक्त भी इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि अभी तो बहुत सारे काम करने हैं मैंने, अभी तो बहुत सारे काम अधूरे रह गए हैं मेरे तो। मरते वक्त भी इंसान की यही ख्वाहिश होती है कि वो थोड़ा और जी ले। नोट करना आप लोग, इंसान की एक ख्वाहिश पूरी होती है तो दूसरी ख्वाहिश उसके अंदर फिर से आ जाती है। देखें एप्पल तोड़ रहा है ना जो एप्पल पिकर है, अब एप्पल पिकर ने कुछ सेब नहीं तोड़े, हमने देखा था दो तीन सेब रह गए थे। इसका क्या मतलब है? एप्पल पिकर की भी कुछ ख्वाहिशें अधूरी रह गई, बहुत सारी ख्वाहिशें उसने पूरी कर ली, टोकरे में सेब डाल लिए, अपनी ख्वाहिशें यानी कि पूरी कर ली, लेकिन कुछ सेब अभी ऊपर ही रह गए हैं दरख्त के, यानी कि कुछ ख्वाहिशें अधूरी रह गई हैं। फिर कहता है कि अभी एक और बैरल है जो कि खाली रह गया है, यानी कि अभी और ख्वाहिशें भी हैं एप्पल पिकर की या पोएट की। दोस्तों फिर एंड पे हम देखते हैं कि स्लीप का बताया गया है। इस poem में भी काफ़ी हद तक स्लीप के बारे में बताया गया है। दोस्तों नींद क्या होती है? नींद देखें आधी मौत होती है। इंसान जब सो जाता है ना तो उसको नहीं पता होता कि इधर उधर क्या चल रहा है, क्या हो रहा है। तो लॉन्ग स्लीप का मतलब ये है कि अब इंसान की मौत हो गई है। आखिरी लाइनों में स्लीप का मतलब यही है कि अब मौत आने वाली है या मौत आ चुकी है। अब जब टाइम आ गया, जब मौत का टाइम आ गया है, तो तब जितनी भी ख्वाहिशें हों, चाहे पूरी हुई हों या ना हुई हों, इंसान ने फिर मरना होता है। और जो विंटर का मौसम है, सर्दी का मौसम है, वो डिस्ट्रक्शन की और नींद की और तबाही की अलामत है इस poem में, या फिर डेथ सिंबल। तो दोस्तों जब इंसान मरने वाला होता है तो उसको बहुत सारे ख्यालात आते हैं कि उसने ये काम किए ज़िंदगी में, उसके ये काम अभी बाकी रह गए हैं। ऐसा ये poem डिस्क्राइब करती है। तो दोस्तों वैसे एक बात है, सिंपल सी बात है कि अगर सुखी रहना चाहते हो ना तो ख्वाहिशात को थोड़ा सा कम करो। दोस्तों ये थी आज की poem After Apple-Picking. अगर किसी लाइन की समझ नहीं आई आप लोगों को या किसी वर्ड की समझ नहीं आई तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो यहीं पे एंड करते हैं।